Hello friends, welcome to our channel. आज हम कच्ची हल्दी के फ़ायदों के बारे में बात करेंगे। हल्दी के खास गुणों से अमूमन हर कोई परिचित होता है। भारतीय खाने की हल्दी के बिना कल्पना करना भी मुश्किल है। हल्दी का उपयोग पाचन तंत्र को सुधारने में, सूजन कम करने में और शरीर के शोधन में हजारों सालों से उपयोग किया जा रहा है। सर्दियों के मौसम में हल्दी की गांठ का उपयोग सबसे अधिक लाभदायक है और यह समय हल्दी से होने वाले फ़ायदों को कई गुना बढ़ा देता है, क्योंकि कच्ची हल्दी में हल्दी पाउडर की तुलना में ज़्यादा गुण होते हैं। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि कच्ची हल्दी के इस्तेमाल के दौरान निकलने वाला रंग हल्दी पाउडर की तुलना में काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा और पक्का होता है। कच्ची हल्दी अदरक की तरह दिखाई देती है। इसे जूस में डालकर, दूध में उबालकर, चावल के व्यंजनों में डालकर, अचार के तौर पर चटनी बनाकर और सूप में मिलाकर उपयोग किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं हल्दी के गुण। कच्ची हल्दी में कैंसर से लड़ने के गुण होते हैं। यह खासतौर पर पुरुषों में होने वाले प्रोस्टेट कैंसर के कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकने के साथ साथ उन्हें ख़त्म भी कर देती है। यह हानिकारक रेडिएशन के संपर्क में आने वाले ट्यूमर से बचाव करती है। हल्दी में सूजन को रोकने का खास गुण होता है। इसका उपयोग गठिया रोगियों को अत्यधिक लाभ पहुंचाता है। यह शरीर के प्राकृतिक सेल्स को ख़त्म करने वाले फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करती है और गठिया रोग में होने वाले जोड़ों के दर्द में लाभ पहुंचाती है। कच्ची हल्दी में इंसुलिन के स्तर को संतुलित करने का गुण होता है। इस प्रकार यह मधुमेह रोगियों के लिए बहुत लाभदायक होती है। इंसुलिन के अलावा यह ग्लूकोज को नियंत्रित करती है, जिससे मधुमेह के दौरान दी जाने वाली उपचार का असर बढ़ जाता है। परंतु अगर आप जो दवाइयाँ ले रहे हैं बहुत बड़े हुए स्तर पर हाई डोज की, तो हल्दी के उपयोग से पहले चिकित्सीय सलाह अत्यंत आवश्यक है। हल्दी के लगातार इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल सेरम का स्तर शरीर में कम बना रहता है। कोलेस्ट्रॉल सेरम को नियंत्रित रखकर हल्दी शरीर को हृदय रोगों से सुरक्षित रखती है। कच्ची हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं। इसमें इन्फेक्शन से लड़ने के गुण भी पाए जाते हैं। हल्दी का उपयोग त्वचा को चमकदार और स्वस्थ रखने में बहुत कारगर है। इसके एंटीसेप्टिक गुण के कारण भारतीय संस्कृति में विवाह के पूर्व शरीर पर हल्दी का उपटन लगाया जाता है। कच्ची हल्दी से बनी चाय अत्यंत लाभकारी पेय है। इसे इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। हल्दी में वजन कम करने का गुण पाया जाता है। इसका नियमित उपयोग से वजन कम होने की गति बढ़ जाती है। शोध से साबित होता है कि हल्दी लीवर को भी स्वस्थ रखती है। हल्दी के उपयोग से लीवर सुचारू रूप से काम करता है। सर्दी जुकाम या कफ की शिकायत हो तो हल्दी वाला दूध पीना लाभदायक होता है। हल्दी मिला गर्म दूध पीने से सर्दी जुकाम ठीक होने के साथ फेफड़ों में जमा हुआ कफ भी निकल जाता है। हल्दी के सेवन से हड्डियां मजबूत होती हैं और दूध में हल्दी मिलाकर पीने से हड्डी से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। हल्दी विस्मयकारी गुणों से भरपूर है, परंतु कुछ लोगों पर इसके विपरीत प्रभाव पड़ सकते हैं। जिन लोगों को हल्दी से एलर्जी है, उन्हें पेट में दर्द या डायरिया जैसे लक्षण सामने आ सकते हैं। गर्भवती महिलाओं को कच्ची हल्दी के उपयोग से पहले चिकित्सीय सलाह ले लेनी चाहिए। इससे खून का थक्का जमना भी प्रभावित हो सकता है, जिससे रक्त का बहाव बढ़ जाता है। अतः अगर किसी की सर्जरी होने वाली हो तो उन्हें कच्ची हल्दी का सेवन नहीं करना चाहिए।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching, bye bye.